एक सिद्धांत पहले ये समझ लें, राम से राजनीति है, राजनीति से राम नहीं है।
हम्म
भारत के जगे हुए लोगों को इस शक्कर सुगर रूपी परहेज से बचना है कि राम राजनीति का विषय नहीं, आस्था का विषय।
हम्म
राम वोट बैंक नहीं है, राम पावर बैंक है। राम किसी की बापौती नहीं है, राम व्यापक है। राम सहज हैं, सरल हैं, सुशील हैं, सुजान हैं, लेकिन सबके हैं,
सोलह गुण है पूरे संपन्न है,
संपन्न, लेकिन सबके, सबके,
तो फिर विपक्ष के भी हैं, तो आप फिर फिर आप फिर वो सवाल क्यों उठाते हैं कि अगर वो गंगा में डुबकी लगाएं, गंगा में वो डुबकी लगाएं, वो अगर जनेऊ पहने, वो अगर महाकालेश्वर जाएं, आपने नहीं कहा।
विपक्ष के भी और पक्ष के भी। हमने नहीं कहा ये बात, हमने लोगों ने कहा ये राजनीतिक विषय है, ये टिप्पणियां राजनीतिक हैं।
मैं तो मैं तो पूरे उस पर
एक दूसरे को नीचा दिखाकर खुद को सुपर पावर बनाना ये राजनीति है, और शत्रु की भी महिमा गाना ये धर्म नीति।
हम्म
ये हमने राम जी से सीखा है, अपने आचार्य चरण से ये सीखा है।
तो कोई शत्रु नहीं है इस देश में किसी का,
इस देश में शत्रु कोई है ही नहीं। लड़ाई तो अच्छे विचारों बुरे विचारों की,
उधर भी है, मतलब अब मैं कहना चाहिए कि
उधर भी हमारे तो अपने में है, हम तो मजहब पे भी नहीं ले जा रहे हैं, हमारे तो कुछ हिंदू भी आगी के लगे अपने अपने ठटरी के भरे न कटा, हाँ ना काटने योग्य हैं अपने, जो अपने होकर जिनके पूर्वज राम की पूजा कर करके मर गए, जिनकी माताजी श्री रामचंद्र कृपालु भजमन से प्रातःकाल का प्रारंभ करती थी, वो कहते थे राम की प्रमाण दो ठटरी के भरे।
हाँ हाँ तो
हमारे तो अपने हैं, हमारा सिद्धांत इनके विचारों को बदलना है और राम पर सियासत नहीं होनी चाहिए।
तो तो इस देश का एक कैरेक्टर है, मूल है। ये बात सच है कि मैं तो खुद कहता हूं कि इस देश के जो नायक हैं, लोक नायक हैं, सांस्कृतिक पुरुष हैं, अगर आप नहीं मानते भगवान, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान नहीं
हम्म राजा मान लो,
लोक नायक है। तो एक शब्द हमने सैंतालीस में लिया और उसको कहा कि हम सेकुलर कंट्री बनेंगे, पचास में हमने उसको ले लिया। तो इस शब्द से परहेज क्यों करते हैं आप? hindu rashtra की बात करते हैं,
बिल्कुल परहेज नहीं है, पर सेक्युलर का मतलब राम विरोधी नहीं, सेक्युलर का मतलब कृष्ण विरोधी नहीं, सेक्युलर का मतलब साधु संत पाखंडी नहीं, सेक्युलर का मतलब ये पाखंड नहीं।
बिल्कुल नहीं। हाँ, तो दूसरों को गाली भी नहीं।
हाँ, यही हम इनको बता रहे हैं।
हाँ,
सेक्युलर का मतलब ये नहीं, सेक्युलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप राम काल्पनिक कहो। सेक्युलर का मतलब ये भी नहीं कि रामचरितमानस पे उंगली उठाओ।
जलाओ।
सेक्युलर का मतलब ये भी नहीं कि फाड़ो और जलाओ। सेक्युलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप जो है आ, मंदिरों के ऊपर टिप्पणियां करो और या मंदिरों को ध्वस्त करो। सेक्युलर का मतलब ये भी नहीं है कि सनातनीय बहू बेटियों को प्रायोजित तरीके से फंसा करके उनके पैंतीस पैंतीस टुकड़े करो। और सेक्युलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाओ।
सेक्युलर का मतलब यह भी नहीं है कि राजनीति के लिए तुम राम के हो जाओ फिर रावण के खानदान के बन जाओ। सेक्युलर का मतलब यह भी नहीं है कि तुम कृष्ण की जगह कंस के गुणगान गाओ।
हम्म
सेक्युलर का मतलब यह भी नहीं है कि तुम समय के साथ साथ सभी मजहबों के हो जाओ। सेक्युलर का मतलब है जिसे जो अच्छा लगे सो माने।
हम्म ये ये जो
अपने अपने राम सेक्युलर का मतलब है।
हाँ तो आपने जो आखिर अंतिम वाक्य बोला कि अपने अपने राम, और जो तुम्हारा अपने तुम्हारी आस्था है उस पर रहो, डटे रहो।
सेक्युलर का मतलब बेझिझक हम नहीं है साहब विरोधी, पता नहीं भारत के लोगों ने हमारी छवि क्या बना रखी है।
तो जब आप कहेंगे ना कि पाकिस्तान को भी hindu rashtra बनाना है या hindu rashtra बनाना, तो अब आप लीजिए फिर, अब आप अभी तो कह रहे हैं फिर अब फिर वहां पर
हाँ बनाना ही है, अगर बनेगा, बन बना, अगर बनता है तो क्या बुराई। हम welcome कर रहे हैं, विभीषण को राम जी ने गले लगाया और हम अगर लगा लें तो क्या बुराई कर रहे हैं। क्या अद्भुत बात करते हैं आप भी। राम जी ने विभीषण को, जो दुश्मन का भाई है, राक्षस है, लेकिन परम भक्त, अब वो आ गया तो बानर भालू बोले कान में, अरे ये भेद लेने आया, भेद लेने, पटवा दस सीसा भेद लेने आया है, मारे जाएंगे, हार जाएंगे। राम जी कहते हैं हमारा सिद्धांत है, शरण में आया है वो भेद लेने आया, अब वो मारने भी आया है तो हमें मौत स्वीकार है, पर शरण में आए हुए को मरण नहीं होगी। राम जी का सिद्धांत। अब कोई आ जाए कि हमें hindu rashtra स्वीकार करना है, और बेचारे पाकिस्तान वाले वैसे ही कंगाल है, तो हम मना थोड़ी कर देंगे, आओ यार, welcome to you my dear.
अच्छा, अच्छे संबंध होने चाहिए।
बेझिझक अगर वो बना रहे हैं तो बना रहे हैं तो कायदे में, तो फायदे में, कायदे में नहीं तो नहीं।
हम्म तो आप संदेह करते हैं
बिल्कुल हम तो साहब देखो भाई, तो भाई रसगुल्ला खाएं शुगर से परहेज करें, ऐसा नहीं हो सकता है। आप रसगुल्ला खाओ शुगर से परहेज करो, ऐसा नहीं हो सकता कायदे में।
तो लोग कहते हैं कि सामंजस्य बनेगा कैसे, ब्रिज कैसे बनेगा अगर संदेह से देखते रहेंगे एक दूसरे को। पाकिस्तान के संदर्भ में बात नहीं कर रहे हैं हम, करें समाज में, अपने ही समाज में समरसता को लेकर बात हो रही है, क्योंकि समरसता की ही बात हो रही है, एकता की बात हो रही है।
हाँ हाँ, समाज में सामाजिक एकता की Ram mandir उसी का प्रतीक है।
जी मैं मानता हूं। तो समरसता की जब बात हो रही है तो उस समरसता में संदेह ना हो किसी को किसी से, संदेह ना किया जाए।
हम्म हम्म
और जब ये माना जाए कि इसमें कि भाई ये ये है, ये हमारे देश का राष्ट्र का ना, ये भी एक पुरुष है या स्त्री है, और इस पे कहीं कोई भेद नहीं होना चाहिए,
भेद एक पक्ष से नहीं मिटेगा, दोनों तरफ से।
कैसे मिटेगा? हाँ,
प्रेम एक तरफा होता है तो वो प्रेम नहीं होता, एक तरफा प्रेम होता है। प्रेम तो योग से है, जितना हम चाहें उतना तुम चाहो, तब एकता होगी।
अच्छा, अगर शादी जिसको कह रहे हैं कि ये लव जिहाद है, ये रास्ता नहीं है,
बिल्कुल भी नहीं, शादी रास्ता थोड़ी है, प्रेम रास्ता है। शादी भर क्यों, दोनों तरफ होना चाहिए।
प्रेम के बाद अगर शादी हो जाए,
हिंदू बेटियां ही क्यों, कुछ उधर से भी तो आनी चाहिए।
हम्म। आप तराजू जब पकड़ते हैं तो तराजू धीरे से उधर झुका देते हैं।
<laughs>
मैं सोचता तराजू बीच में पर रहे, आप धीरे से उधर कर देते हैं तराजू, तराजू धीरे से उधर डंडी मार देते हैं आप।
नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं करते, बिल्कुल भी नहीं। हम दोनों पक्षों को लेकर चल रहे हैं, लेकिन हमने कहा ना कि हम हम सत्य बोल रहे हैं, न्यायपूर्ण बात बोल रहे हैं।
हाँ। हाँ।
भाई आप कहते हैं रोटी बेटी एक करो, हम हाँ कह रहे, उधर से भी तो करो।
हाँ,
आप भाईचारा के नाम पे गरबा में घुस करके
नियत वाली बात है,
हाँ और कांड करके चले गए, हम भाईचारा मानते रहे, तुम भी तो बहनचारा करवाओ।
तो दोनों तरफ फिर नियम दोनों तरफ नियम तो दोनों ही तरफ लगता है गुरुजी।
हाँ, बराबर। अब भाई अब किसी को बुरा लगे तो I am very not sorry.
नहीं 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 नहीं, नहीं बुरा की बात मैं तो कह रहा हूं, मैं तो साफ बोलता हूं कि दोनों तरफ चले बराबर, बात बराबर हो।
दोनों तरफ बात टक्कर की होनी चाहिए।
हाँ, जहां प्रेम है, तो मैं तो कह रहा हूं राम है केवल, मेरी पंक्ति यही है सिर्फ, केवल प्रेम प्यारा जान ले सो जानन हारा।
राम ही केवल प्रेम प्रेम जान ले जो जानन हार।
अब सवाल यह है कि मंदिर बन रहा है और आप जा रहे हैं,
हाँ हाँ, बाईस को अद्भुत आनंद, वो जीवन।
निमंत्रण जब मिला तो पहली प्रतिक्रिया क्या थी आपकी?
निमंत्रण हमें मिला तो हमें लगा कि ये Bageshwar हनुमान जी के लिए निमंत्रण आया है कि तुम मत रह जाना, hindu rashtra का बिगुल तुमने बजवाया है, तो अब तुम
ये मंदिर hindu rashtra का बिगुल है।
बिगुल है बेझिझक। हम कहते हैं एक रास्ता हम खोल के देते हैं प्रश्नकर्ता को,
हम्म।
hindu rashtra का बिगुल।
और इसके बाद फिर आपने जो सी लाइन छेड़ी थी,
ज्ञान बापी, कृष्ण जन्मभूमि, संस्कृत में संस्कृत, संस्कृति संस्कृत का प्रचार
हम्म हम्म
और लोगों के सद्विचार और hindu rashtra की यात्रा। हमें कागज पे नहीं चाहिए, दिलों में चाहिए।
हम्म यानी आप ये कहते हैं कि संविधान में वो लिखा है तो लिखा रहे,
हमें उससे कोई मतलब ही नहीं, दिलों में हो जाएगा संविधान।
लेकिन अगर वो संविधान में लिखा है तो हमको पालन करने का पूरा पूरा वो है।
संविधान।